ओम शांति। मैं डॉक्टर सचिन परब मुंबई से बोल रहा हूँ। स्वास्थ्य की श्रृंखला में हम भावनिक स्वास्थ्य के बारे में देख रहे थे। भावनाओं के छह प्रमुख प्रकार और उनके अलग-अलग उप प्रकार हमने थोड़े से टच किए थे। मुझे ऐसे लगता है इसके बारे में और गहराई से जाना चाहिए। मैं आज भावनिक स्वास्थ्य में दो बातों को विशेष टच कर रहा हूँ समय की मर्यादा को देखते हुए, और वो है सिंपैथी और एम्पैथी। ये दोनों ही बहुत पावरफुल शब्द है। सिंपैथी अंग्रेजी में कहते हैं, पैथी माना फीलिंग, सिम माना सेम। सामने वाले के दुख को समझना सिंपैथी है। एम्पैथी माना सामने वाले की जगह पे जाके उस दुख को महसूस करना। और तीसरा शब्द है कंपैशन या करुणा। तो सिंपैथी, एम्पैथी और कंपैशन अंग्रेजी के शब्द है सहानुभूति, समवेदना और करुणा। ये तीनों ही शब्दों में फर्क है। जो भावनिक स्वास्थ्य वाला व्यक्ति होगा वो सामने वाले व्यक्ति के दर्द को केवल समझेगा नहीं, क्योंकि समझना दिमाग के स्तर पर होता है, फील करना या महसूस करना दिल के स्तर पर होता है, लेकिन उसके अंदर कंपैशन या करुणा होगी तो वो समझ के महसूस करके उसकी मदद भी करेगा। तो ये कंपैशन में आता है। तो हमको सामने वाले के दर्द को केवल समझना नहीं है, उसको महसूस करके उसकी हो सकता है उतनी मदद करना। ये लोग बहुत शक्तिशाली होते हैं। हिंदी में एक कहावत है कि आपने वेद शास्त्र नहीं पढ़े तो चलेगा, लेकिन सामने वाले की वेदना पढ़ना आना चाहिए। इस समय एम्पैथेटिक लोगों की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि लोग बहुत दुखी होते हैं और ये लोग मानसिक और भावनिक स्वास्थ्य में बहुत शक्तिशाली होती है, क्योंकि उनके अंदर ये फोर्स होता है। तो हम सभी लोग केवल सिंपैथेटिक नहीं बने, खास करके डॉक्टर्स को ये सिखाया जाता है कि पेशेंट आपके पास आ रहा है, वो दुखी है, आप उसके दुख को समझना है लेकिन उसमें बह नहीं जाना है। उसमें हमको डिटैच येट एंगेज, माना साक्षी होते हुए भी उसकी मदद करनी है, लेकिन उसके दुख से प्रभावित नहीं होना चाहिए। तो ये एक संतुलन भावनिक स्वास्थ्य वाले मेंटेन करते हमको करना है। तो एम्पैथेटिक बने, सामने वाले के दर्द को महसूस करे और उसको दर्द से मुक्त होने के लिए उसको शक्ति दे, मदद करे। कई बार सामने वाले को मदद नहीं करना ये भी एम्पैथी और करुणा है, क्योंकि अगर आप बार-बार किसी को मदद करते हैं तो वो आपके ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है, तो उसको अपने ऊपर डिपेंडेंट भी नहीं करना है।
अंग्रेजी में कहते हैं कि if you feed a person for one day, you make him survive for one day, पर if you teach him how to earn a bread, you make him live for whole life. आप एक दिन किसी भूखे को अनाज खिलाते हैं तो आप उसको एक दिन के लिए बचा रहे हैं, लेकिन उसको कमाना सिखाते हैं तो आपको जीवन भर, ज़िंदगी भर उसको आप ठीक रख रहे हैं। तो हमको यही देखना चाहिए कि कहाँ पर हमको मदद करनी चाहिए, कहाँ पर डिटैच होना चाहिए। ये परखने की शक्ति भावनिक स्वास्थ्य वालों में होती है। और एक विशेषता भावनिक स्वास्थ्य वाले लोगों में होती है जिसको हम कहते हैं आर क्यू। ये नया शब्द है, इसका फुल फॉर्म है रेजिलियंस कोशेंट। अभी इसको हिंदी में हम कहेंगे कि आपके अंदर लवचिकता कितनी है। शास्त्रों का उदाहरण है कि एक ओक का पेड़ है बहुत लंबा और एक ब्लेड ऑफ ग्रास है, माना घास, घास का पत्ता है। तो जब तूफान आता है तो बड़ा वृक्ष है वो टूट जाता है, लेकिन वो घास का जो ब्लेड होता है, पत्ता होता है, वो झुक जाता है और वापस फिर से खड़ा हो जाता है। जीवन में जब परिस्थिति आती है तो जिनके अंदर रेजिलियंस कोशेंट अच्छा है या जो लवचिक है, फ्लेक्सिबल है या लचीले हैं, वो फिर से खड़े हो जाते हैं। तो परिस्थिति आने के बाद जिनका भावनिक स्वास्थ्य अच्छा है वो बिखर नहीं जाते, वो निखर जाते हैं। In the event of adversity some people break down and some break the record. तो हमको ब्रेक डाउन नहीं होना है, लेकिन रिकॉर्ड ब्रेक हो, करना है। इसके लिए हमको लचीला होना बहुत ज़रूरी है। brahmakumaris में कहते हैं रॉयल गोल्ड जो होता है वो मोल्ड होता है। तो ये अंदर की बात है कि हमको हर परिस्थिति में लचीले होके कहाँ पर झुकना है। जितना हम झुकेंगे, लचीले रहेंगे, उतना हम इमोशनली हेल्दी रहेंगे। तो एम्पैथी, कंपैशन और रेजिलियंस, इन तीन शब्दों के ऊपर हम चिंतन करेंगे कि क्या मैं दूसरों की वेदना को महसूस करता हूँ, क्या मैं दूसरों को मदद करता हूँ, क्या मैं हर परिस्थिति में लचीलेपन का अनुभव करता हूँ, या मैं अकड़ कर जी रहा हूँ। अकड़ के जी रहा हूँ तो मैं टूटने वाला हूँ। तो इन दो बातों के ऊपर चिंतन करके अपने भावनिक स्वास्थ्य को अच्छा बनाएंगे। अच्छा, ओम शांति।